अंक ज्योतिष और प्रेम और विवाह वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है। यह इस श्रृंखला का पांचवा वीडियो है और हम आपके बहुत आभारी हैं इस श्रृंखला के हर एक वीडियो को इतना सराहना देने का, इतना प्यार देने का, इतने सारे व्यूज देने का। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर और न्यूमरोलॉजिस्ट Sundeep Katarria. इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं अंक नंबर 5 की कंपैटिबिलिटी विवाह के लिए, पार्टनरशिप के लिए। हम love and marriage video series में चर्चा कर रहे हैं कि numerology कैसे किसी व्यक्ति को यह तय करने में मदद कर सकती है कि शादी के लिए कौन सा मैच सही होगा और कैसे वे अपनी शादी को सफल बना सकते हैं एक सही नंबर वाले व्यक्ति के साथ शादी करके। अब आप पूछेंगे कि आपका साइकिक नंबर 5 है, ये कैसे जाने? तो इसका उत्तर बहुत आसान है। अगर आपका जन्म किसी भी माह की 5 तारीख, 14 तारीख या 23 तारीख को हुआ है तो आपका साइकिक नंबर 5 है। अंक ज्योतिष में नंबर 5 बुध ग्रह द्वारा यानी कि मरकरी द्वारा प्रभावित होता है। अगर आपका जन्म किसी और तारीख को हुआ है और आप जानना चाहते हैं कि आपका साइकिक नंबर क्या है तो इसके लिए ये हमारा एक और वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक आपको ऊपर आई कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये वीडियो बहुत पॉपुलर है और इसको देखकर आप फौरन अपना साइकिक नंबर यानी कि मूलांक कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की नंबर 5 के व्यक्तित्व और विशेषताएं यानी कि पर्सनालिटी एंड कैरेक्टरिस्टिक्स से। यदि आपका साइकिक नंबर 5 है या लाइफ पाथ नंबर 5 है तो आप क्विक थिंकिंग करते हैं, एक्शन ओरिएंटेड हैं और हमेशा जिज्ञासु यानी कि क्यूरियस रहते हैं। आप नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं और आप अपने विचारों में बहुत रिसोर्सफुल होते हैं। अगर नेगेटिव साइड की बात की जाए यानी कि नकारात्मक पक्ष की बात की जाए तो आपका स्वभाव थोड़ा तेज और थोड़ा रेस्टलेस हो सकता है। अंक 5 बड़ी जल्दी बेचैन हो जाते हैं, बड़ी जल्दी ऊब जाते हैं यानी कि बोर हो जाते हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि अंक 5 वालों को लगातार बदलाव पसंद है, चाहे वे उनकी ड्रेस हो, चाहे उनका जॉब हो, चाहे बिजनेस एक्टिविटीज़ हो या घर का या ऑफिस का इंटीरियर्स हो या आ, खाना पीना ही क्यों ना हो, वे बेहतरी के लिए हमेशा निरंतर परिवर्तन चाहते हैं। कहने का मतलब है कि यदि आप विविधता पसंद करते हैं, यात्रा के शौकीन हैं, बौद्धिक कार्यों में यानी कि इंटेलेक्चुअल वर्क्स में शामिल हैं और आप लोकप्रिय हैं, पार्टी की शान हैं, तो ये सभी संकेत हैं कि आप नंबर 5 वाले हैं और आप बुध ग्रह द्वारा शासित हैं।
अब बात करते हैं कि नंबर 5 वालों का वैवाहिक जीवन कैसा रहता है। देखिए, आपको तो कुछ नहीं करना, पर आपके जीवन साथी को, आपके व्यक्तित्व को और आपके व्यक्तित्व की खासियतों को और उसके साथ-साथ आपके व्यक्तित्व की प्लस और माइनस पॉइंट्स को बड़े ही ध्यान से समझना होगा। यदि वह आपके साथ एक सक्सेसफुल मैरिज में रहना चाहते हैं, इसका मतलब है कि secret of success of marriage is in understanding your personality. आपकी पर्सनालिटी को अगर आपका लाइफ पार्टनर समझ गया तो समझिए कि जीवन बहुत ही सुखमय हो जाएगा। और आपके लाइफ पार्टनर को अपने प्यार को अलग-अलग तरीके से प्रदर्शित करना होगा। उदाहरण के तौर पर यदि वह आपकी पत्नी है तो आपको तरह-तरह के स्वादिष्ट व्यंजन बनाकर आपका ध्यान और स्नेह बनाए रखना होगा और अपने व्यक्तित्व में समय-समय पर बदलाव लाना होगा ताकि आपको इम्प्रेस कर सकें और आपको अपनी तरफ आकर्षित कर सकें। अब बात करते हैं कि नंबर 5 वालों की लव लाइफ कैसी होती है। देखिए, नंबर 5 वाले लोग बड़ी आसानी से जनरली देखा गया है प्यार में पड़ जाते हैं और ये लव इंस्टेंट लव होता है क्योंकि आपको हर चीज में बदलाव पसंद है, इसलिए प्यार में भी बदलाव लाते हैं। पर इस पे जरा ध्यान से, क्योंकि पॉसिबिलिटी है, संभवतः आप किसी गंभीर संकट में भी पड़ सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि नंबर 5 वालों के लिए आइडियल पार्टनर कौन सा रहेगा। Love and Marriage numerology के विशेषज्ञों के अनुसार नंबर 5 के साथ पैदा हुआ व्यक्ति स्वाभाविक रूप से नंबर 9 वाले व्यक्तियों के प्रति आकर्षित होगा। अब ये नंबर 9 वाले कौन होंगे? ये उनका साइकिक नंबर भी हो सकता है और ये उनका लाइफ पाथ नंबर भी हो सकता है। यदि आप नंबर 9 वाले व्यक्ति से शादी करते हैं तो आपका जीवन खुश और सफल होगा। यदि आप 9, 18, 27 वाले व्यक्ति से विवाह करते हैं तो वे लंबे समय तक आपको रूल करेंगे। अब रूल करने का नेगेटिव सेंस में मत लीजिएगा, आपके पास शासन नहीं करेंगे, पर मैं अंग्रेजी का अगर शब्द इस्तेमाल करूं तो उनका थोड़ा अपर हैंड रखने की संभावना है। इसलिए आपको ऐसे व्यक्ति के साथ शादी करने का निर्णय बहुत ही बुद्धिमत्ता से लेना होगा। marriage numerology ये कहती है कि नंबर 5 वाले लोग नंबर 9 की तरफ नेचुरली आकर्षित होते हैं। आप अपने जीवन साथी को हर तरह से खुश रखेंगे और इस तरह से आपका वैवाहिक जीवन भी लकी होगा। अब मान लीजिए आपके पास नंबर 9 के रूप में कोई चॉइस नहीं है तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे? तो ऐसी स्थिति में आप नंबर 1, नंबर 3 या नंबर 6 के संख्या के व्यक्ति को भी चुन सकते हैं जीवन साथी के रूप में।
दोस्तों, यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि यदि आपकी रुचि है numerology, Astrology सीखने में, तो आप हमारे द्वारा बनाए गए बहुत ही मेहनत से वीडियो कोर्स ले सकते हैं और घर बैठे इन विद्याओं को सीख सकते हैं। और न केवल ये वीडियो Courses हमने बहुत मेहनत से इन डेप्थ बनाए हैं, पर इनकी कीमत भी हमने बहुत बहुत रीजनेबल रखी है और इस सब की डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अब हो सकता है कि आप में से किसी एक के अंदर एक सवाल उठे कि ठीक है, मैं नंबर 5 वाला हूं, पर कोई ऐसा नंबर भी है कि जिसके साथ मुझे शादी नहीं करनी चाहिए, जिसके साथ रिलेशनशिप में नहीं जाना चाहिए। तो जी हाँ, इसका आंसर numerology के माध्यम से है कि नंबर 5 वालों को नंबर 5 के साथ रिलेशनशिप में नहीं रहना चाहिए। अब ऐसा क्यों है? Numerology एक्सपर्ट्स ने नंबर 5 वाले व्यक्तियों के जीवन को स्टडी किया है, रिसर्च किया है। कई व्यक्तियों के पास साइकिक नंबर या लाइफ पाथ नंबर 5 है और उन्होंने 5 से शादी करी है तो उनकी संतान नहीं है। पर अगर उनका नेम नंबर अच्छा है तो फिर उनके 1 या 2 बच्चे हैं। Numerology से पता चलता है कि अगर नंबर 5 वाला व्यक्ति नंबर 5 वाले व्यक्ति से ही शादी कर लेता है तो उनके माता-पिता बनने की संभावना बहुत कम हो जाती है और कभी-कभी उनके इश्यूज यानी कि प्रोजनी नहीं होती है। इसलिए अंक ज्योतिष के विशेषज्ञ से सलाह लेकर ही अपने जीवन साथी का चुनाव करें। अब बात करते हैं कि नंबर 1 वालों के साथ नंबर 5 वालों का जीवन कैसा रहेगा। marriage numerology ये बताती है कि नंबर 1 व्यक्तियों के साथ आपका वैवाहिक जीवन संतोषजनक यानी कि सेटिस्फैक्ट्री रहेगा। हालांकि नंबर 1 वाला व्यक्ति आपके ऊपर थोड़ा हावी रहेगा और निश्चित रूप से आप इस चीज़ को पसंद नहीं करेंगे। इसलिए एक सफल विवाह के हित में आपको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। अब आइए एक और नंबर देख लेते हैं और वो है number 3। Love and marriage compatibility numerology के अनुसार पता चलता है कि 3 वाले व्यक्तियों का वैवाहिक जीवन 5 वालों के साथ बहुत ही अच्छा रहेगा। बल्कि मैं यहाँ तक कह सकता हूँ numerology के माध्यम से कि नंबर 5 वाले नंबर 3 को अपने इशारों पर नचा सकते हैं। चलिए, वो तो होगी थोड़ी हल्की बात, पर ये निश्चित है कि नंबर 3 वालों को पूरा सहयोग मिलेगा, समर्थन मिलेगा, उनकी प्लानिंग, उनकी एम्बिशन, उनकी प्रोग्रेस, उनकी ग्रोथ के लिए नंबर 3 से। अब बात करते हैं नंबर 5 और नंबर 4 वालों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा।
अंक ज्योतिष के अनुसार नंबर चार का व्यक्तित्व और नंबर पांच का व्यक्तित्व बहुत कंपैटिबल नहीं हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि नंबर चार और नंबर पांच वालों के काम करने के तरीके, व्यवहार, यहाँ तक कि डायलॉग यानी कि कम्युनिकेट करने यानी कि संवाद करने के तरीके बहुत अलग अलग होते हैं, इसलिए समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। पांच वालों ये व्यक्तियों को बहुत ही ज़्यादा सावधान रहना होगा कि वो क्या कह रहे हैं और ये भी समझना कि सामने वाला क्या कह रहा है, क्योंकि अगर गलत अनुमान लगा लिया गया तो फिर झगड़े शुरू हो सकते हैं। चार वाले हमेशा डायरेक्ट यानी कि सीधी बात करना पसंद करते हैं और पांच वाले कुछ भी कर लेंगे पर सीधी बात नहीं करेंगे। इसलिए आपको अपनी प्रवृत्तियों, और आप कौन हैं, आप नंबर पांच वाले हैं, अपनी प्रवृत्तियों और अपने स्वभाव को थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा, थोड़ा सा नियंत्रण में रखना होगा, क्योंकि कहीं मतभेद ना हो जाए, मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो जाए। इसलिए आप जो भी संवाद करें, आप जो भी कहें, उसको बहुत ही स्पष्ट और सोच समझ कर कहें। मुख्य बात यह है कि आपको एक दूसरे की भावनाओं को आहत करने यानी कि हर्ट करने से बचना चाहिए, क्योंकि ऐसे में गंभीर और दीर्घकालीन यानी कि सीरियस लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप को मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अंक ज्योतिष और Astrology के द्वारा हम किसी भी व्यक्ति विशेष के जीवन में हो चुकी और होने वाली घटनाओं का सटीक अनुमान लगा सकते हैं। तो अगर आप भी इन डिवाइन साइंसेस के माध्यम से हमारे द्वारा परामर्श चाहते हैं तो आपका स्वागत है। ये एक पेड कंसल्टेशन होगी और हमारे कॉन्टैक्ट नंबर नीचे स्क्रॉल कर रहे हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि नंबर छह वालों के साथ नंबर पांच वालों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। तो इस मामले में निश्चित रूप से आपके जीवन साथी के रूप में नंबर छह का आना एक वरदान है। वास्तव में वे आपकी सभी योजनाओं, परियोजनाओं और व्यवसाय में विकास के लिए आपकी हर तरह से मदद करेंगे। अब अगला नंबर है नंबर दो और नंबर पांच। नंबर दो और नंबर पांच के व्यक्तियों का व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी बहुत अलग होती है, इसलिए रिश्ते में कुछ समस्याएं आ सकती हैं। नंबर पांच बहुत ही स्वच्छंद, स्वतंत्र होंगे, जबकि नंबर दो तुलना में ऐसा नहीं करना चाहेंगे। वो होम बाउंड होंगे, यानी कि वो घर का, परिवार का हमेशा ध्यान रखना चाहेंगे। उन्हें घर से, परिवार से बहुत प्यार होता है। उन्हें नंबर दो जैसी स्वतंत्रता यानी कि फ्रीडम और एक्साइटमेंट ना तो समझ में आती है, ना उन्हें चाहिए, ना वो अप्रिशिएट करेंगे। इसलिए हो सकता है विचारों का टकराव। तो अगर आप नंबर दो वाले व्यक्ति से शादी करना ही चाहते हैं या कर चुके हैं तो आपको अपने रिश्ते पर लगातार काम करना होगा ताकि आपका रिश्ता मजबूत रहे। परंतु आप दोनों की अगर शुरू से ही आपसी केमिस्ट्री मजबूत नहीं है तो फिर किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज करना मुश्किल होगा। अब नंबर सात और नंबर आठ के बारे में क्या कहना है numerology का पांच वालों के साथ रिश्ते में? यहां पर मैं आपको सीधा सीधा या रेडीमेड आंसर देने की बजाय मैं ये कहूंगा कि पहले हम लोग नंबर सात और नंबर आठ के विशेषताओं को, इनकी पर्सनालिटी को, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स को डिटेल में समझ लें, जो कि ऑफ कोर्स मैं ही आपको बताऊंगा। तो ये चीज़ मैंने नंबर सात और नंबर आठ वाले वीडियोस में क्रमशः समझाई है और आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें। यहाँ तक कि मैं कहूँगा कि आप नंबर एक से लेकर नंबर नौ तक के सभी वीडियोस को देखें, आपको अच्छा भी लगेगा और ज्ञानवर्धन भी होगा और फ़ायदा भी मिलेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कहना ना होगा, लाइक करें, शेयर करें और आगे भी हमारे आने वाले बहुत सारे उपयोगी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नहीं किया है तो, और घंटे वाले निशान को भी क्लिक कर लें ताकि आपको फौरन नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमेशा की तरह आपका प्यार, सहयोग और सुझाव हमें मिलता रहे, इससे हमें बहुत ही प्रेरणा और बल मिलता है। आने वाला समय आपके लिए मंगलमय और खुशहाल हो, यही मेरी शुभकामनाएं हैं।